हेलो एवरीवन, मैं हूं पंकज और स्वागत है आपका Pankaj Kitchen में। दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आज हमने बनाया है चुकंदर का हलवा और यकीन मानिए दोस्तों ये इतना स्वादिष्ट होता है कि आप एक बार को गाजर का हलवा भूल जाएंगे। तो दोस्तों इसको बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक भी होता है, क्योंकि दोस्तों इसका स्वाद जो होता है चुकंदर का, आप ऐसे ही इसको खाते तो कसैला सा होता है और बच्चे इसको पसंद नहीं करते हैं। तो आप हलवे बनाकर उनको इसको खिला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों इसके लिए हमने तीन चुकंदर देखिए अच्छे से साफ करके रख लिए हैं, साथ में हमने चीनी ली है, घी लिए हैं और थोड़े से लिए हैं हमने ड्राई फ्रूट्स। तो सबसे पहले दोस्तों हमको जो हमने चुकंदर लिए हैं उनको हमने ग्रेट करके रख लेना है। तो इसको अच्छे से आप ग्रेट कर लीजिए और आसानी से ये ग्रेट हो जाते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं आती है इसको ग्रेट करने में। तो इस तरीके से आपको ये ग्रेट करके रख लेना है। चुकंदर हमारे ग्रेट हो चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों हमने देखिए हमने लिए कढ़ाई और उसमें हमने घी रख लिया है थोड़ा सा। ज़्यादा घी हमको नहीं चाहिए क्योंकि हमको जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको हमको थोड़ा सा भूनना है। तो दोस्तों क्या होता है, इसको अगर हम भूनते हैं पहले तो इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका जब आप इसको हलवे में लास्ट में डालते हैं। सिंपल भी आप इसको डाल सकते हैं, वो आपकी इच्छा अनुसार है। तो थोड़ी देर ही इसको भूनना है हमने, ज़्यादा इसको नहीं पकाना है। और हल्की आंच में इसको आप रोस्ट करिएगा, नहीं तो दोस्तों ये जल भी जाते हैं। अगर आप इसको तेज़ आंच में पकाएंगे तो बहुत ही जल्दी ये जल जाते हैं और इसका स्वाद बिल्कुल कड़वा आएगा फिर, और आपके जो ड्राई फ्रूट्स हैं बिल्कुल बेकार हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों हमारे ड्राई फ्रूट्स बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब उसी कढ़ाई में दोस्तों जो हमने घी लिया हुआ था वो सारा घी इसमें हमने डाल लेना है। तो घी हमने इसमें डाल लिया सारा और इसको थोड़ा सा मेल्ट होने देते हैं। तो घी देखिए हमारा बहुत ही अच्छे से हो रहा है मेल्ट। और इसको बनाते समय दोस्त, दोस्तों जो आंच होगी आपको मीडियम ही रखिएगा, आप तेज़ आंच में इसको मत बनाइएगा। तो चलिए घी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब जो हमने चुकंदर ग्रेट करके रखे थे वो सीधे इसमें डाल लेने हैं। तो देख सकते हैं सारे चुकंदर हमने इसमें डाल लिए हैं अब। और इसको अच्छे से दोस्तों हमको अब इत्मीनान से बिल्कुल भूनना है थोड़ी देर तक, जिससे कि ये जो हमारे चुकंदर हैं ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो इसकी भुनाई दोस्तों सबसे मेन पार्ट है इस हलवे का जो आप बनाएंगे, क्योंकि जितना अच्छा आप इसको भूनेंगे उतना ही अच्छा इसका स्वाद भी आएगा। जितना अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे उतना ही अच्छा इसका स्वाद होगा। जैसे कि आप गाजर के हलवे में उसको गाजर का जो हम ग्रेट करके करते हैं उसी तरीके से इसको भी थोड़ा सा भूनना है हमने, जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो दोस्तों इसको जल्दी से सॉफ्ट करने के लिए दोस्तों इसमें लिड रख देते हैं और चार से पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, जिससे कि अपने भाप से ही पक जाए।
तो देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से जो हमारी चुकंदर है वो सॉफ्ट होनी शुरू हो चुकी है। और दोस्तों जब ये थोड़ा थोड़ा पकनी शुरू होती है तो इसका कलर देखिए डार्क होता जाता है। आप देख सकते हैं पहले जिस तरीके से हमने इसमें डाला था उससे इसका कलर डार्क हो चुका है। तो इसमें दोस्तों अब डाल लेते हैं दूध। तो दोस्तों हमने इसमें आधा लीटर दूध यूज करा है इसमें, और हो सके तो दूध में जो मलाई है वो भी इसमें आप डाल दीजिए। अब इसको दोस्तों बहुत ही अच्छे से हमको पकाना है, जिस तरीके से हम गाजर का हलवा पकाते हैं। और इसको आपको दोस्तों दूध अगर यूज़ नहीं कर रहे तो इसमें आप जो बाज़ार में मावा मिलता है सीधे ही उसको इसमें डाल दीजिए और अच्छे से पका लीजिए, उससे भी आपका काम बन जाएगा। इसको हम दूध से ही बना रहे हैं क्योंकि उसमें घर के प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं। तो अच्छे से इसको चलाते रहिए, इसमें थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन इसको बहुत ही अच्छे से हमको पकाना है। तो इसी तरीके से दोस्तों आप इसको चलाते रहिए और इसको हमको बहुत ही अच्छे से इसमें पकाते रहना है दूध को अपने। और आज देखिए इसको दूध डालते समय इसकी कमी रखिएगा। अब दोस्तों इसमें मैं डाल रहा हूँ इलायची के दाने, केवल इलायची के इसमें दाने यूज़ कर रहे हैं। थोड़ा सा इसको कूट लीजिए और इसमें डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर भी आता है इसमें। अब देख सकते हैं दोस्तों थोड़ी देर में जो दूध है हमारा कम होना शुरू हो चुका है। अब इसकी आंच आप बढ़ा सकते हैं, क्योंकि शुरू में अगर आप आँच ज़्यादा उसमें डालते हैं तो दूध फटने का डर रहता है। अब इसको आप ज़्यादा आँच में इसको अच्छे से पका सकते हैं, जिससे कि जल्दी जल्दी पक जाए। इसी तरीके से इसको चलाते रहिए, छोड़िएगा मत, नहीं तो ये नीचे लगने का इसका डर रहता है। अब इसमें दोस्तों जब थोड़ा सा दूध कम हो जाए तो इसमें डाल दीजिए चीनी। चीनी आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं अपने, अगर आपको ज़्यादा चीनी पसंद है तो ज़्यादा डालिए और कम पसंद है तो कम आप इसमें डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है दोस्तों, बिल्कुल चेंज हो चुका है इसका कलर। और जब तक ये पकता रहेगा देखिए इसका कलर फिर से देखिए डार्क होना शुरू हो चुका है। तो इसी तरीके से इसको चलाते रहिए और साइड साइड से देखिए इस तरीके से जो लग रहा है साइड में उसको निकालते रहिए। तो दोस्तों दो दूध दे सकते हैं, हमने पहले कितना डाला था और अब देखिए कितना सा कम रह गया है और गाढ़ा कितना हमारा हलवा शुरू हो चुका है होना। तो इसी तरीके से इसको चलाते रहना है दोस्तों, हमको बिल्कुल भी इसको छोड़ना नहीं है। तो आप देख सकते हैं दूध बिल्कुल कम हो चुका है अब और बहुत ही अच्छे से हमारा हलवा बनकर तैयार हो रहा है। तो इस स्टेज में दोस्तों हमको फटाफट से इसको चलाना होता है, क्योंकि नीचे लगने का इसका डर इसमें रहता है। इसको छोड़िएगा बिल्कुल मत, अगर आप छोड़ेंगे तो पक्की बात है ये नीचे लगेगा। तो दोस्तों लगभग लगभग हमारा जो हलवा है बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स अपने रोस्ट करके रखे हुए थे। तो चलिए इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल लेते हैं अब और इनको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। तो देखिए दोस्तों कितना बढ़िया कलर का जो हमारा हलवा है बनकर तैयार हो चुका है। दोस्तों स्वाद इसका बिल्कुल जो गाजर का हलवा है उसके जैसा ही होता है या उससे भी ज़्यादा अच्छा होता है। तो इसको ज़रूर बनाइएगा आप अपने घर में एक बार और अपने सारे सदस्यों को घर के खिलाइएगा इसको, और बच्चों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर बच्चे आपके चुकंदर जो होता है Beetroot, उसको अगर खाना पसंद नहीं करते तो आप इस तरीके से उनको खिला सकते हैं।
तो दोस्तों इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है इसको बनाना और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। और जब आपके घर में कोई गेस्ट आए तब भी आप उनको बनाकर इसको खिला सकते हैं। तो देखिए दोस्तों कितना बढ़िया सा कलर आया है। ये देखिए दोस्तों सामने से कितना बढ़िया ये हलवा लग रहा है हमारा और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगा। तो आप भी इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। तो बनकर तैयार है दोस्तों हमारा चुकंदर का हलवा। तो कितना आसानी से हमने इसको बनाया है, आप देख सकते हैं खुद, और ज़्यादा इसमें मेहनत हमने नहीं करी है। तो दोस्तों आप भी इसी तरीके से इसको देखकर वीडियो को इसको आप बना सकते हैं अपने घर में और सबको खिला सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को यार लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दोस्तों को शेयर भी ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल Pankaj Kitchen को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों बेल आइकन दबाने से आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलेंगे सबसे पहले। तो दोस्तों बनकर तैयार है हमारा बीट रूट या चुकंदर का हलवा। और दोस्तों अगर आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक में फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में हमने दिए हुए हैं, वहाँ जाके आप हमको फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों बनकर तैयार हो चुका है हमारा हलवा। अब इसको आप सर्व करिए और इन्जॉय करिए इसको अपनी फैमिली के साथ। तो आप देखिए क्या शानदार ये इसका कलर आया है। तो इसका कलर देखिए दोस्तों कितना बढ़िया है। इसका कलर देखते ही इसका खाने का मन आपका कर जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ बहुत ही जल्द अपने चैनल Pankaj Kitchen में। दोस्तों एक बात मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ अपने चैनल Pankaj Kitchen में।